राजिस्थान में इस बार का विधान सबाद चुनाव बेहद ही रोचक होने वाला है प्रदेश में 25 नवंबर को मद्दान होगा इसके परिणाम 3 दिसंबर को आएंगे ऐसे में भारती जनता पार्टी और कॉंग्रेस दोनों के लिए राजिस्थान इस वक्त मुसीबत का सबब बना हुआ है दरसले एक तरफ जाम वसुंदरा राजे पर बीजेपी कुछ भी खुलकर नहीं बोल पा रही तो वहीं दूसरी तरफ कॉंग्रेस के उमिद्वारों की लिस्ट घोशित ही नहीं हो पा रही ऐसे में खबर यह है कि कॉंग्रेस राजिस्थान में कई मौझूदा नेताओं के टिकेट काट सकती है तो यहाँ पर सवाल उटता है कि किन निताओं के टिकेट कट सकते हैं? कॉंग्रेस क्यों अभी तक अपनी लिस्क जारी नहीं कर पा रही है? वसुंदरा राजे के नाम पर बीजेपी अंदर खाने सोच क्या रही है? अगर इन सब सवालों के जवाब चाहिए तो आई आपको उस वीडियो में बताते हैं. एक-एक करके बात करते हैं और सबसे पहले बात कॉंग्रेस के बारे में. किन मंत्रियों के टिकेट कट सकते हैं? अगर इस बात की जाए तो पता चल रहा है कि कॉंग्रेस में इस बार कई मंत्रियों के टिकेट कटने की संभावना बनी हुई है जिनमें कई बड़े नाम भी शामिल है उधारण के तौर पर भरतपुर के कामा से विधायक और मंत्री जाहिदा खान का जोरदार विरोध हो रहा है वहीं कोलायत से विधायक और मंत्री भवर सिंग भाटी मंत्री लाल चन कटारिया, मंत्री राजेंदर रियादव, हेमा राम चौधरी, मंत्री बिजेंदर सिंग ओला, बीडी कल्ला जैसे कई नाम है जिनके टिकेट काटे जा सकते हैं याने उन्हें दुबारा मौका मिलना मुश्किल है इन मंत्रीयों का पिशले कई महीनों से विरोध हो रहा है और आंतरिक सर्वे रिपोर्ट में भी ने पीछे पाया गया है चुनावी मैदान वैसे जैपूर जैसे कुछ बड़े शेहरों की चर्चा है जहां उनके टिकेट भी काटे जा सकते हैं जो इन इलाकों से लड़ते हैं हलाकि अभी कॉंग्रेस में महासंगराम दिल्ली में जारी है जहां बैटकों का दौर चल रहा है अब बीजेपी में विधायकों पर आफ़त आई है भारती जनता पार्टी कई विधायकों के टिकेट पहली ही लिस्ट में काट चुकी है और अभी कई और के हो सकता है कि टिकेट कटने बाकि हो जैपूर की बात करें तो मालवी नगर, सांगनेर ये दो ऐसी बड़ी सीटे हैं जहां पर बदलाव की पूरी संभावना बताई जा रही है यहां से बीजेपी के दो बड़े चेहरे हैं, ऐसे कई जिले हैं जहां पर सिटिंग विधायकों को दुबारा टिकेट नहीं दिया जाने वाला है बीलबाडा जिले की, शाहपुरा, पाली की सोजक और बूंदी जिले की बूंदी विधानसवा सीट पर सिटिंग एमेले को टिकेट नहीं दिये जाने की चर्चा राजस्थान के सियासी हलकों में काफी तेज है हलाकि अभी कई ऐसी सीटे हैं जहाँ पर भाजपा के रास्ट्रे अध्यक्ष जेपी नड़ा खुद दौरा करेंगे यहाँ पर बगावत की सुबुगाट भी हो रही है लेकिन पार्टी इसी कारण से पूरी तयारी के साथ आगे बढ़ रही है बाकी दल बगावतियों के सहारे पर है अगर आमादी पार्टी की बात करें तो बगावतियों पर वो नजर रख रही है जो भी बड़े नेता आजपा या कॉंग्रेस से टिकेट ना पाने पर चुनावी मैदान में जाना चाहते हैं उन पर आमादी पार्टी की पूरी नजर बनी गुई है पार्टी की नेताओं का दावा है कि उनके टच में कई दिककज हैं जो टिकेट ना मिलने के बाद आमादी पार्टी में जाना चाह रहे हैं वहीं बसपा भी बड़ी संख्या में बगावतियों पर नजर रख रही है और उन्हें मैदान में उतारेगी इस तरीके से यहाँ पर जितनी छोटी पार्टीयां हैं वो भी पूरी तयारियां कर रही हैं और बगावतियों पर नजरे जमाए बैठें डुंगरपुर, बासवाडा, प्रताबगर, उधैपुर में राजकुमार, रोध की पार्टी और बीटीपी पूरी तरीके से ऐसे ही बगावतियों पर नजर बनाए बने अब चुनाव के पास आने पर ये साफ हो जाएगा कि जब उम्मीदवारों का एलान होगा तो कौन ऐसे हैं जिने टिकेट मिलता है, कौन ऐसे हैं जिने टिकेट नहीं मिलता और उनमें से कौन से ऐसे हैं जो बगावत करते हुए किसी दूसरी पार्टी से टिकेट पापाते अमा रुजाला अब आपके टीवी पर भी अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमा रुजाला चैनल सबस्क्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर आमारुजाला, निश्पक्ष, निर्भी, निरंदर